अगर आप पेट के बल सोते हैं तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि आपके लिए इसमें खास है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल jiwanjinekikla में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या फिर सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रात को हम अनजाने में ऐसी कई गलतियां कर देते हैं जिसका सीधा असर हमारी हेल्थ पर पड़ता है। इनमें से ही एक गलती है रात को पेट के बल सोना। बहुत लोगों को पता नहीं होता है कि पेट के बल सोना हमारी सेहत को कई तरह से नुकसान पहुंचाता है। पेट के बल सोने से बॉडी का सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो पाता है, साथ ही साथ बॉडी को नेचुरल शेप नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से बॉडी का शेप बिगड़ जाता है, जो कि कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स को जन्म देता है। पेट के बल सोने से बहुत सारे नुकसान होते हैं, तो आइए जानते हैं सबसे पहले नुकसान के बारे में। गर्दन का मुड़ना, यानी कि गर्दन का दर्द स्टार्ट हो जाता है। बहुत लोगों को पता नहीं होता है कि पेट के बल सोना नेक पेन की समस्या को जन्म दे सकता है। पेट के बल सोने से गर्दन मुड़ जाती है। ऐसे सोना गर्दन की मसल्स में खिंचाव करता है और ब्लड सर्कुलेशन ठीक से हो नहीं पाता है। इससे व्यक्ति को नेक पेन की समस्या होने लगती है। सुबह उठ करके यदि आप गर्दन जकड़ा हुआ पाते हैं या गर्दन में दर्द होने लगता है आपके, तो अपने सोने के तरीके में बदलाव लाएं, ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा बैक पेन की समस्या होती है। जी हाँ, पेट के बल सोने से बैक पेन की समस्या होने लगती है। पेट के बल सोने से रीढ़ की हड्डी अपने नेचुरल शेप को खो देती है। रीढ़ की हड्डी जब अपना शेप खो देगी तब बैक पेन की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। इसीलिए यदि आपको बैक पेन की समस्या है तो उसका एक कारण आपका पेट के बल सोना भी हो सकता है। इसके अलावा सिर दर्द की समस्या होगी। जहां पेट के बल सोने से जो और एक बड़ी समस्या होती है वो है सिर दर्द की। यदि आप पेट के बल सोएंगे तो आपकी गर्दन मुड़ जाएगी और ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाएगा। ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं होने पर सिर दर्द की समस्या होना आम बात है। इसीलिए यदि आप आए दिन सिर दर्द की समस्या से परेशान रहते हैं और आपको पेट के बल सोने की आदत है तो इसका यह मुख्य कारण हो सकता है। इसके अलावा ज्वाइंट पेन, जी हाँ, ये पेट के बल सोना ज्वाइंट पेन की समस्या को पैदा करता है। पेट के बल सोने से हड्डियों का पोजीशन सही नहीं रहता है। हड्डियों की पोजीशन सही नहीं रहने से ज्वाइंट पेन की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसलिए ज्वाइंट पेन होने पर ध्यान दें कि कहीं ये आपके सोने की गलत पोजीशन की वजह से तो नहीं हो रहा है। इसके अलावा पिंपल्स और झुर्रियाँ, जी हाँ, यदि आप पेट के बल सोएंगे तो आपका चेहरा दबा रहता है, इससे चेहरे को उतना ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है जितने की ज़रूरत होती है। यह चेहरे पर पिंपल्स और झुर्रियों की समस्या को पैदा करता है। इसके अलावा खाना पचने में प्रॉब्लम होती है। यदि आप पेट के बल सोएंगे तो खाया हुआ खाना ठीक से पच नहीं पाएगा। खाना ठीक से नहीं पचने पर इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होने लगती है। इसीलिए यदि आप चाहते हैं कि खाने के बाद खाना ठीक तरह से पचे तो पेट के बल सोने को अवॉइड करें। खाना खाने के बाद थोड़ी देर बाईं करवट लेटें, वो अच्छा है। और रात को सोते वक्त कोशिश करें हमेशा आपको पीठ के बल लेटना है और बॉडी पर हाथ को नहीं रखना है, हाथ को खुले में बाहर रखना है, बिल्कुल बॉडी से बाहर रखना है आपको। सही पोस्चर में इसको भी रखना है खोल करके, और पैर पर पैर चढ़ा करके नहीं सोना है आपको, पैर मोड़ करके नहीं सोना है, आपको सीधा पीठ के बल लेटना चाहिए। और पाँच से छः इंच का तकिया ज़्यादा से ज़्यादा रख सकते हैं या ना रखें तो बेस्ट है। इसके बाद ऐसे सोएं, आपको पूरे जीवन स्वस्थ रहने में मदद मिल जाएगी। यह आज की वीडियो रही आप सभी के लिए, जो कि सोने के सही तरीके से रिलेटेड रही और पेट के बल सोने के मुख्यतः नुकसान के बारे में जानकारी से रिलेटेड रही। ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियोज आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल हैं तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियोज ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।